आहवान पर स्वच्छुता अभियान बना जनान दोगा सुप्रभातम स्वागत है आपका हमारे इस विशेश कारिक्रम में जिसमें हम आपके लिए लेकर आते हैं भारतिये ज्यान परंपरा जीवन के लिए उपयोगी योग स्वस्थ जीवन शैली का महत्व और आपको बताते हैं बहतर स्वास्थ पाने के प्रभावशाली उपय साजा करते हैं संस्कृत का ज्यान साथ ही होती है भारतिये संस्कृति की जलग मैं हूँ किरन भारद्वाज समय और शिक्षक एक समान होते हैं शिक्षक भी हमें सिखाते हैं और समय भी लेकिन दोनों में एक अंतर होता है और वो ये कि शिक्षक पहले सिखाते हैं और फिर परिक्षा लेते हैं लेकिन समय हमारी परिक्षा लेकर हमें सबक सिखाता है जीवन में आगे बढ़ने के लिए समय के अनुसार चलना, समय के साथ चलना और समय के समान गतिमान रहना अनिवारे है तो आईए जान लेते हैं समय का ज्ञान क्या है, समझते हैं क्या है आज के तिथी, वार और नक्षत्र और इसके लिए देख लेते हैं आज का पंचांग आज का पंचांग जोदशी तिथी, मंगलवार, जेश्ठा नक्षत्र, आज का दिन सभी के लिए मंगल मैं हो जिन्दगी अनिश्चित्ताओं से भरी है इसमें अगले पल क्या होगा कोई नहीं जानता जीवन में हर दिन कुछ नए प्रश्ण, कुछ नई समस्याएं, कुछ नई परिस्थितियां हमारे सामने होती हैं और हर व्यक्ति अपनी समझ के अनुसार उन परिस्थितियों का सामना करता है, समस्याओं के हल ढूंता है और इसमें सहीयोगी होती है हमारी समझ, समझ को बहतर विक्सित करने के लिए आवश्यक है सुविचार तो ऐसे ही कुछ सुविचार देख लेते हैं और ये समझ लेते हैं कि किस तरह से हमारे जीवन को सकरात्मक रूप से आगे बढ़ाया जा सकता है क्योंकि विचार हमारे जीवन में उर्जा का स्रोथ है एतक्कार्यममरा संशृतम्मी धृतिष्यम सत्यधर्मानु वृत्तिहिं मनुष्यका करतव्य है रचना करना इंद्रियों और मन को वश्मे करना सत्य इवं धर्म का पालन करना तथा सभी पूर्वा ग्रहों को त्याग कर हर किसी के साथ समान व्यवहर करना चाहे कोई उसे पसंद करे या ना करे भारतिय ग्ञान परमपरा में आज बात एक युद्धत त्याग करें जिसका अस्तित्व सर्फ प्रथम प्राप्थ हुआ भारत के दक्षन राज केरल से संभवता सबसे पुरानी युद्धकला जिसे मदर ओफ ओल मार्शल आर्ट्स भी कहा जाता है इस युद्धकला को भारत के दक्षन क्षेत्रों के अलावा श्री लंका और मलेशिया जैसे जो मलियाली समुदाए हैं उनमें भी काफी प्रचलित है युद्धकला और इसकी जहलक हमने कई बॉलिवुड के फिल्मों में भी देखी है तो आईए जान लेते हैं कि क्या है इसका इतिहास और कितनी लोग प्रियता है इसकी हमारे सहियोगी नितीश भरतवाज की इस वि विश्व की सबसे प्राची नितम और सरवाधिक वईज्यानिक युद्धकला जिसका नाम है कलरी पयट्टू जिसने केरल में लगभग 5000 साल पहले जन्म लिया केरल के कौरव के रूप में प्रशंसित यह युद्धकला दुनिया भर में सम्मानित और प्रशंसित है ऐसा माला जाता है योधा रिशी परशूराम कलरी पयट्टू के प्रणेता थे कलरी एक मलाय अलम शब्द है जिसका अर्थ पयट्टू नामक युद्धकला सिखाने के लिए एक पारम परिक रूप से बनी व्याया मशाला होता है इसमें कॉम्बेट और डिफेंस टेकनीक्स तो है ही साथ ही है हतियार, योग और हीलिंग टेकनीक्स का बेमिसाल मिश्रण इसलिए इसे मदर ओफ आल मार्शाल आर्ट्स भी कहा जाता है पैट्टु के चार चरण होते है इस कला में महरत हासिल करने के लिए ये चारों पड़ाव पार करने होते है में पैट्टु का अर्थ है शरीर और दिमाग को शक्ती प्रदान करने वाली ट्रेनिंग कोल्थारी पयट्टू अर्थात लकडी के शस्त्रों से ट्रेनिंग अंग्थारी पयट्टू में धातु के धारदार हत्यारों से ट्रेनिंग सिखाई जाती है और वेरुमकाई अर्थात खाली हाथों से बचाव और आक्रमन और हर पड़ाव को पार करने में शिक्षार्थी को एक साल से भी ज्यादा समय लगता है कलरी पयट्टु में तलवार, कटार, भाला, मुगदर और धनुशबान जैसी हतियारों का प्रियोग भी सिखाया जाता है कलरी पयट्टु का प्राथ्मिक लक्ष है मन और शरीर के बीच चरम सामन जस्य की स्थापना करना और दूसरा लक्ष है देशी ओशिदी विद्या में पारंगत होना कलरी पयट्टु अपने आप में धार्मिक आराधना के महत्वपून केंदर होते हैं अनुभवी कलरी योध्धा अपने प्रतिदंद्वी के शरीर पर मर्म स्थान पर हमला कर अपने विरोध्यों को निश्क्रिय या मार देने में सक्षम होता है यह तकनीक केवल सबसे होनहार और समर्पित छात्रों को सिखाय जाती है ताकि तकनीक का दुरुपयोग न किया जा सके इतना ही नहीं भारतिय युद्ध कलाकार मीनाक्षी अम्मा गुरुकल जिने केरल की इस पारंपरिक युद्ध कला कलरी पेटू की अभ्यास करता और प्रशिक्षी का रूप में जाना जाता है जिने 2017 में उनके उतकरिष्ट कारे के लिए भारत का चौथा सर्वुच नागरिक पुरसकार पद्मिर्श्री भी प्रदान किया गया इतना ही नहीं कलरी पेटू युद्ध कलाको अंतर राश्ट्रिय और भारतिय फिल्मों में भी दर्शा गया है जैसे अशोका, दमित, दा लास्ट लीजिन, कमांडो, बाजीराव मस्तानी, बागी, पदमावत, जंगली, अथीरा, सनक आदी मूवी में इस युद्ध कला का प्रदर्शन किया गया है सबसे हैरान करने वाली बात ये है कि कुंग्फु कराटे आदी का जन्म कलरी पेट्टू से माना जाता है वस्तता कलरी सिर्फ युद्ध कला ही नहीं, बलकि तन, मन और मस्तिष्ट को तंदुरुस्त और संतुलित रखने वाली कला भी है साथ ही यह भारत की अन्य कलाओं की प्रेणना भी है नितीश भारत द्वाज की रिपोर्ट जीरी न्यूज उत्तर भारत में सर्दी का प्रभाव साफ तौर पर देखा जा रहा है जैसे जैसे तापमान कम होता है और सर्दी बढ़ती है इसके हमारे स्वास्त और शरीर पर कई प्रभाव होते हैं ठीक उसी तरह से प्रभाव होता है हमारे रक्त चाप यानि बलड प्रेशर पर जो लोग उच्छ रक्त चाप से प्रभावित हैं सर्दियों के मौसम में उनकी जटिलताएं और समस्याएं बढ़ सकती है ऐसे में किन बातों का ध्यान रखना अनिवार्य है और किन बातों का ध्यान रखकर सर्दियों के मौसम में रक्त चाप को नियंतरित रखा जा सकता है साथ ही उच्छे रक्त चाप के रोगियों को कौन स कि साफधानियों का पालन करना चाहिए आए देखते हैं इस रिपोर्ट में कि अगर कि सर्दियों के प्रभाव से कई तरह की शारिरिक समस्याओं और बीमारियों की संभावना बढ़ जाती है लोगों को जोड़ों में दर्द परिशान करता है दमा और श्वेसन रोगों का खत्रा बढ़ता है वहीं फ्लू की समस्याओं भी सर्दियों में अधिक होती है इनके अलावा एक और समस्या जो सर्दियों में कई लोगों को परिशान करती है वो है रक्तचाप का बढ़ा हुआ स्तर प्रकृती जो है वो सर्दी के मौसम में शरीर की गर्मी सहेजने का प्रयत्न करती है यानि हीट लॉस को प्रिवेंट करने की कोशिश करती है हमारे शरीर की गर्मी एंवाइनमेंट में ना जाए इसका प्रयत्न करती है और इसके चलते जो हमारे हाथ पैरों की धमनिया है जो खून की धमनिया है वे सिकुड जाती है जिसे हम वेजो किंस्ट्रक्शन कहते हैं आम भाशा में इस से फाइदा शरीर को ये होता है कि शरीर का हीट लॉस कम हो जाता है लेकिन नुकसान ये होता है कि इस प्रक्रिया को राय लाने के लिए और रखने के लिए शरीर को अपना ब्लाड प्रेशर बढ़ाना पड़ता है अपना हार्ट रेट बढ़ाना पड़ता है शरीर में कुछ ऐसे हॉर्मोन होते हैं जो इस प्रक्रिया को रखते हैं लेकिन उनके भी बहुत से दुश्प्रभाव होते हैं उच्च रक्तचाप यानि हाइपर टेंशन कई माइनों में हानी कारक हो सकता है जिसके परिणाम गंभीर हो सकते हैं रक्तचाप बढ़ने से दिल का दौरा और हृदे से जुड़ी अन्य गंभीर समस्याएं होने की संभावना भी अधिक हो जाती हैं उच्च रक्तचाप होने पर स्ट्रोक की संभावना होती है खृद्यागात का खत्रा होता है एन्योरिज्म हो सकता है इसका प्रभाव आँखों पर पढ़ता है और आँखों की दृष्टी प्रभावित हो सकती है इसके अतिरिक गुर्दे पर प्रभाव होता है उच्च र हृदे रक्त को धमनियों में पंप करके धमनियों में रक्त प्रभा को भी नियमित करता है रक्त वाहिकाओं की दिवारों पर रक्त संचार करने का जो दबाव होता है उसे रक्त चाप कहते हैं इसमें से जादतर दबाव उस रक्त से होता है जो हृदे द्वारा पंप किया जाता है उपर वाला ब्लैड प्रेशर यानि सिस्टालिक ब्लैड प्रेशर यदि 120 के नीचे रहे तो उसे नॉर्मल मानते हैं और जो diastolic blood pressure है नीचे वाला blood pressure है वो असी के नीचे रहे तो उसे हम normal मानते हैं किसी व्यक्ति का blood pressure उपर वाला 140 के उपर है और नीचे वाला 90 के उपर है तो वो hypertension यानि उच्छ रक्चाप का बरीज है रक्चाप का स्तर सर्दियों में अधिक होता है क्योंकि कम तापमान रक्च वाहिकाओं को संकीर्ण कर देता है जिससे रक्च चाप का स्तर बढ़ जाता है रक्त वाहिकाओं के सिकुर्णे और नसों और धम्नियों के माध्यम से रक्त को बल देने के लिए अधिक दबाव की आवशक्ता होती है जो उच्छ रक्त चाप का कारण बनता है सर्दियों में उच्छ रक्त चाप होने के कई और कारण भी होते हैं क्योंकि इस समय पर व्यक्ति अधिक वसायुक्त आहार का सेवन करते हैं उनका वजन बढ़ जाता है शारिरिक गतिविधियां कम हो जाती है ये सबी होना सर्दियों में आम है जो उच्छ रक्त चाप के बढ़े हुए स्तर के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं सर्दी से बचें यदि आपको लगता है कि आपके हाथ पैर ठंडे हो रहे हैं अपने हाथों को मलें ताके उन्हें गर्म रखा जा सके आप उन्हें हलका सेक भी सकते हैं और गरम रखने के लिए अपने ब्लाड प्रेशर की दवाईयां जरूर चेक करते रहें समुचत मात्रा में तरल पदार्थ का सेवन करें खासतोर से वाम जो गरम पदार्थ हैं जैसे चाय है या गरम पानी है उसके इलावा दवाएं समय पर लीजिए जहां तक संभव हो बिलकुल सुबह सुबह या बिलकुल देर रात में जबके टेमपरेचर बहुत गिर जाता है उस समय में यदि बाहर ना जाय जाय तो अधिक यूसफुल रहता है यदि आपको पहले से ही उच्छे रक्तचाप की समस्या है तो मौसम बदलने के साथ अपने रक्तचाप की नियमे जाच करना आवशिक है सर्दियों में शारिरिक सक्रियता में कमी या नमक का अधिक मात्रा में सेवन रक्तचाप को बढ़ाने में सहीयोग दे सकता है यदि आप उच्छे रक्तचाप से ग्रस्थ हैं तो सर्दियों के मौसम में विशेश साबधानी रखें साथ ही ऐसे उपाय करें जिससे सर्दिय में आपका रक्त चाप नियंत्रित रहे किरन भार्द्वाज डीडी नियूज उच्छ रक्त चाप हो हृदे रोग या फिर कोई अन्य जीवन शेली से संबंधित रोग योग इन सभी बीमारियों से बचाव में उपयोगी है यदि कोई बीमारी हो जाती है तो उसके इलाज में उपयोगी है और साथ ही स्वास्त को बेहतर बनाने में उपयोगी है योग तो आईए देख लेते हैं आज का योग मंत्र और सीख लेते हैं कुछ ऐसी योगी क्रियाएं जो आपको स्वस्त रखने में सहायक सिद्ध हो सकती है नमस्कार मैं रोहिनी खोश आज हम कुछ योग तकनीकों से निजाद पाया जा सके वाइरल बहुत आम बात है आजकल जिससे बंद कान होने ही है तो देखते हैं पहली तकनीक जिसे कहते हैं ब्रमरी प्राना है इस प्रकार सुखासन में बैट जाएं अपने पीट को सीधा करिए शोल्डर्स को रोल बैक करिए और धीरे से हाथों को इस प्रकार अपने कानों में प्लग इन करिए स्वास अंदर भरे और भ्रमरी की अवाज निका लेगे इस आस अंदर भरे इस प्रानायम का अभ्यास पांच बार कीजिए बढ़ते हैं दूसरी तक्नीक पे जिसे कहेंगे करन रंद्रध होती तो इसी मुद्रा में सुखासन में बैठे रहे और धीरे से अपने हाथों को ले जाए इस प्रकार छोटी उंगली को कानों में डालके घुमाएं धीरे धीरे घुमाते रहें कुछ शनों तक इसका अभ्यास करें इस प्रकार अपनी छोटी उंगली को अपने कानों में 30 से 40 सेकंड तक घुमाईए ध्यान रहे आपकी बड़े नाखुन ना हो आपके कानों में इंफेक्शन ना हो अगर यह दोनों होंगे तो आपके कानों में हो सकता है शती पहुंच सकती है फीरे से हाथों को नीचे लाइए इसका नियमत अभ्यास कीजिए और देखें किस प्रकार आपको बंद कानों से आराम मिलेगा और आए अब जानते हैं कुछ प्रैक्टिकल टिप्स के बारे में गुरुम 근데 लबा सास अंदर ले नाक को बंट करके रखेंए और सास को बाहर जोड से भैकम का प्रयात्ना करें यह प्रैशưa की नाक और कान को घिंटी रखेंए जलतेटि करें गरम पानी की थेली का कान पर राक पर गले पर सेख करें वाम से हमेशा चीजंद खुड़ी रहती है और खाने में ध्यान दे जब भी मूँ खोलते हैं आ करते हैं जैसे हम उबासी लेते हैं तो वो उबासी लेना अच्छी तरह सीधा गर्दन करके बाजू में गर्दन करके उससे भी कान का प्रेशर हट जाता है इसलिए सब चीज करते रहेंगे तो कान स्वस्त रहेंगे करणर अंदर धोती यह तो करदी ही है बस तो कोशिच करते रहें सर्दियों के मौसम में नाग कान गले की समस्याएं बेहद आम हैं किसी का नाग बंद रहता है गला खराब होता है तो किसी को कानों का संक्रमन हो जाता है अगर इन सभी समस्याओं से बचाव करना है तो दो बातों का विशेश ध्यान दीजिए अगर आप कमरे से बाहर जा रहे हैं तो गर्म और ठंडा अचानक तापमान परिवर्कन ना हो साथ ही अगर ठंड बहुत जादा है तो अपने सिर्ख को धकना मफलर और टोपी का उपयोग करना बेहर उपयोगी सिध हो सकता है यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से विराम के लिए आप कहीं मज़ जाएगा देखते रहें डीडी नियोज मेरे पास अल्मोस सभी तरीके के कस्टुमर्स आते हैं जो छोटा कारोबार करते हैं दुकान वाले हैं हाउस वाइब्स हैं तो लोक समझते हैं इस चीज को के आज वो working है कल को जब वो working नहीं रहेंगे तो उस condition पे उनका क्या होगा तो इसलिए retirement plan हमें पहले से ही लेना चाहिए कि हम अपने old एज पर आकर उस retirement plan का फाइदा उठा सकें अपने बहुतर कल को सुनिश्चित करने के लिए ब्रेक के बाद आपका स्वागत है धर्म शास्त्रों में स्तोत्र का विशेश महत्व बताया गया है तो आए आज संस्कृत पाटशाला में चलते हैं गुवेश दिवेदी के साथ जहां पर वो हमें सिखा रही हैं स्तोत्र दनम स्वागतम चे मित्राणी संस्कृत पाटशालायाम भवताम सर्वेशाम स्वागतम आद्धिय मंगलवास रहा अपने इस प्रभाग संस्कृत पाटशाला में हम आज एक नया विशे लेकर आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं संस्कृत साहिति के प्रथम महा काव्य आदिकाव्य रामायन के युद्ध कांड में वरनित आदित्य हुर्दे स्तोत्र को हम आज सीखना आरंभ करेंगे अवसर बहुत अच्छा है श्री राम मंदिर प्रतिष्ठा समारो हो निकठी है मित्रों देश के प्रायह हर वर्ग हर धर्म के व्यक्ती ने श्री राम मंदिर हेतू तनमन धन से समर्पन किया ही है हम चाहते हैं कि इस अवसर पर आप आदित्य हुर्दे स्तोत्र सीखें वो प्राण प्रतिष्ठा के समय इसे राम लला को अवश्य सुनाएं यह हमारी ओर से सही मायने में एक सच्छी वाक पुश्पांजली होगी आईए अब संक्षेप में बात कर लेते हैं आदित्य हुर्दे स्तोत्र की यह सूर्य की शक्तियों या गुणों को बताने वाला स्तोत्र है स्तोत्र यह इस शब्द का सही उच्चारण है कई बार अंजाने में हम इसे सुरोत या स्तोत्र या स्तोत्र कह जाते हैं लेकिन इसका सही उचारण है स्तोत्र यहां हमें शुद्धता का विशेश ध्यान रखना है वालमी की रामेन के अनुसार जब युद्ध कांड में श्री राम व रावन का युद्ध चल रहा है तब रावन के बल के आगे राम हारने लगते हैं यह केवल राम के साथ ही नहीं ह हुआ जीवन में हर मानव के साथ यह होता है संगर्ष के समय लक्षय तक पहुंचते पहुंचते हार का अनुभव होने लगता है अवसाद दुख वसंशय लगने लगता है कि जीत होगी भी या नहीं उस समय किसी आशा किसी शक्ति आत्मविश्वास वह इच्छा शक्ति की आवश्चक्ता महसूस होती है यही श्री राम के साथ भी हुआ था और उस समय अगस्ति रिशी ने उन्हें सूरी की शक्तियों को बताते हुए उनमें आत्मविश्वास वह बल का संचार किया था आदित्य अर्थात सूर्य यह है ही इतना शक्तिशाली अपने प्रकाश्ट से सभी अंधकारों को दूर कर देता है सभी अंधकारों का नाश कर देता है प्रकृती के जड़ चेतन सभी को समान रूप से लाभशानवित करता है एक सच्चे योगी की भाती भेद्भाव रह प्रकाश्ट से जगत को प्रकाशित करता है वह हम सभी में उर्जा का संचार करता है तो आए ऐसे स्तोत्र को जिसने श्री राम को भी उर्जा दी इसे हम पढ़ना सीखते हैं सबसे पहले आए विनियोग करते हैं विनियोग एक प्रकार का बॉंड है यह यूं कहूं कि एक या लक्षय उसका विवरण होता है आए इसे सीखते हैं आप पहले ध्यान से सुनिए और फिर हमारे साथ उच्चारन करिए ओम अस्य आदित्य हृदय स्तोत्रस्य अगस्त्य रिशिही अनुष्टुप चंदहा आदित्य हृदय भूतो भगवान ब्रह्मा देवता निरस्त शेश विग्नतया ब्रह्म विद्या सिध्धौ सर्वत्र जय सिध्धौच विनियोगा एक बार फिर से इसका उच्चारन सुनिए ओम अस्य आदित्य हृदय स्तोत्रस्य अगस्त्य रिशिही अनुष्टुप चंदहा आदित्य हृदय भूतो भगवान ब्रह्मा देवता न निरस्ता शेश विग्नतया ब्रह्म विद्या सिध्धौ सर्वत्र जय सिध्धौच विनियोगा आएए अब इस तोत्र का पहला श्लोक सुनते हैं ततो युद्ध परिश्रांतम समरे चिंतयास्थितम रावणं चाग्रतो द्रिश्ट्वा युद्धाय समुपस्थितम दैवतैष्च समागम्य द्रश्टुमभ्यागतो रणं उपगम्या ब्रवीद्रामं अगस्त्यो भगवांस्तदा अगस्त्यो भगवांस्तदा मित्रों आज के अंक में इतना ही आप आदित तिर्दे स्तोत्र का कृपया दैनिक अभ्यास करिए और यह स्तोत्र आपको 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के समय राम लला जी को अवश्य सुनाना है यह तो आपको याद ही रखना है हमारे अर्था डिडिन्यूज के शोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स जैसे यूट्यूब या एक्सपर आप इसे पुनह पुनह सुन कर अपना अभ्यास कर सकते हैं अपने परिवार के साथ मित्रों के साथ अवश्य करिए अभ्यास और अपने जीवन में भी अपने हृदय में सूर्य के समान शक्तियों का अनुभव करिए अपने अग्रिम अंकों में अग्रिम श्लोकों के साथ पुनह मेलिश्या महा नमो नमहा ग्यान वो रोशनी है जिससे हमें अपने जीवन में शक्तियों का आभास होता है ग्यान हमें अलग-अलग तरह से प्राप्त हो सकता है कुछ ग्यान पुस्तकों से मिलता है, स्रिष्टी से मिलता है, जीवन से मिलता है कहा जाता है कि जरूरी नहीं हर सबक किताबों यानि पुस्तकों से ही मिले, कुछ सबक जिन्दगी और रिष्टों से भी मिलते हैं तो आप भी अपने सीखने की प्रक्रिया जारी रखिए, ज्यान जहां से भी मिलता है उसको अरजित कीजिए और उस ग्यान को किस तरह से अपने जीवन में उपयोग कर जीवन को बहतर बना सकते हैं इस पर ध्यान दीजिए आज के अंक में फिल हाल इतना ही हमारी पूरी टीम को दीजिए नमस्कार झाल